तो ग्यारहवें महीने जो है इनकी माताजी पे ये बहुत ही खराब असर होगा। और उच्च का ग्रह अच्छा कब करेगा? जब वो वर्षफल के हिसाब से अच्छा करने वाले घरों में आ जाए। नमस्कार दोस्तों, देखिए मेरा नाम Ajay Tripathi है। आज हम आपको lal kitab के वर्षफल के दो तीन जो रूल रह गए थे वो रूल आपको बताएंगे। ये रूल lal kitab के वर्षफल का रहस्य है। कोई भी इंसान अगर मान लीजिए वो अपना जीवन का जो लगन चार्ट है उसको नहीं समझ पा रहा है और थोड़ा बहुत उसको आइडिया है कि मतलब कुंडली को कैसे देखते हैं या खाना नंबर चार में कोई ग्रह बैठा है तो उसका क्या असर होगा, उसने ये समझ लिया। खाना नंबर सात में कोई ग्रह है उसका क्या असर होगा, ये समझ लिया। अब वो जानना चाहता है कि ये जो असर होता है, अब जीवन भर का असर तो वो देख नहीं सकता क्योंकि जिंदगी बहुत बड़ी चीज होती है, लेकिन हर इंसान वर्षफल के हाल में जाकर के ये देख सकता है क्या जो खाना नंबर का असर लिखा है क्या वो वर्षफल में असर करता है, क्योंकि वर्षफल एक ऐसा पीरियड होता है कि हम एक साल के भीतर ही अपने बारे में जान सकते हैं कि जो हमने पढ़ा है, सीखा है, सही है या गलत है, या हमारे जीवन में जो घटना घट रही है तो क्या वर्षफल में उसका कोई प्रमाण मिलता है, या lal kitab की जो विधि है या फल कथन है वो हमको इस बारे में कुछ ऐसा बता पा रहा है ठोस, या हम लोग यूं ही अपना समय ज़ाया कर रहे हैं। देखिए lal kitab में मैंने क्या देखा है कि lal kitab का जो वर्षफल होता है वो बहुत ही सटीक प्रेडिक्शन करता है और बहुत ही सटीक प्रेडिक्शन मैं आपको धीरे-धीरे बताता चला जाऊंगा कि अगर आप मेरे चैनल में बने रहेंगे तो मैं आपको ये जो lal kitab, जितना भी lal kitab का कॉन्सेप्ट है, जितना मुझको आता होगा, मैं आपको सब पूरा सिखाने का पूरा पूरा प्रयास करूंगा। अब देखिए होता क्या है कि वर्षफल में लोग कंफ्यूज हो जाते हैं कि सूर्य जिस खाने में बैठा होगा उसका असर किस हिसाब से होगा। तो हम आपको lal kitab का वर्षफल का रूल भी बताएंगे और lal kitab के वर्षफल को देखने का तरीका भी बताएंगे आज। तो चलिए हम लोग चार्ट पे चलते हैं। ये देखिए, ये मैंने क्या रखा हुआ है, ये मैंने मान लीजिए किसी भी व्यक्ति की कुंडली का ये बत्तीसवां साल है, इक्कीस इकतीस साल पूरे हो चुके हैं, बत्तीसवां साल चल रहा है। ये जो है उम्र के साल है, वर्षफल के तालिका में ऐसे लिखा होता है। और ये होते हैं खाना नंबर, ये जो इधर लिखे हैं ये खाना नंबर है। अब किसी व्यक्ति के उम्र का बत्तीसवां साल है तो खाना नंबर एक का ग्रह कहाँ आ जाएगा? खाना नंबर एक का ग्रह दो में आ जाएगा। यहाँ पे मैं एक लिखे दे रहा हूँ, इससे आपको समझ में आ जाएगा। दो का ग्रह कहाँ चला जाएगा? यहाँ सात में चला जाएगा। तीन का ग्रह कहाँ चला जाएगा? तीन का ग्रह चला जाएगा पांच में, तो यहाँ पे तीन लिखे दे रहे हैं। और आपका चार का ग्रह ग्यारह में चला जाएगा, तो यहाँ पे हम जो है चार लिख देंगे। और पांच का ग्रह तीन में चला जाएगा, तो हम यहाँ पे पांच लिख देंगे। छह का ग्रह आपका बारह में चला जाएगा, तो हम यहाँ पे छह लिख देंगे। सात का ग्रह देखिए दस में जाएगा, तो यहाँ पे हम सात लिख देंगे। आठ का ग्रह आपका चला जाएगा छह में, तो हम यहाँ पे छह लिख देंगे। नौ का ग्रह यहाँ आ जाएगा चार में, तो यहाँ पे हम नौ लिख देंगे। दस का ग्रह यहाँ आ जाएगा एक में, तो हम यहाँ पे दस लिख देंगे। ग्यारह का ग्रह यहाँ आ जाएगा नौ में, तो हम यहाँ पे ग्यारह लिख देंगे। और बारह का ग्रह यहाँ पे आ जाएगा आठ, तो हम यहाँ पे बारह लिख देंगे।
अब ये हो गया lal kitab का सिस्टम। अब आपने इसमें क्या देखा, इसमें ये देखा कि बस इसमें करना क्या होता है कि आपने अपनी जन्म कुंडली का जो खाना नंबर को हिसाब से ग्रह को देखना है और उस ग्रह को उन खानों में बैठा देना है जिस खानों में वो ग्रह इस तालिका में लिखे हों। अगर 4 का ग्रह है तो 11 में, तो यहाँ पे 11 के आगे 4 लिख देना है। मतलब यहाँ पे 4 में जो ग्रह बैठे होंगे उन ग्रहों को उठा के 11 में लिख देना है। ऐसे ही अगर आपका 7 का ग्रह 10 में है तो 7 के ग्रह 7 के खाने में जो ग्रह बैठे होंगे उनको ले जा करके यहाँ बैठा देना है, खाना नंबर 10 में बैठा देना है। और 8 का ग्रह को 6 में बैठा देना है, 8 में जो ग्रह बैठे होंगे उनको ले जा करके यहाँ बैठा देना है। तो ये आपने देख लिया Varshphal को बनाते कैसे हैं। कुछ लोगों को कंफ्यूजन था कि उनने कहा कि आपने Varshphal ले लिया बताया नहीं, तो इसलिए मैंने ये थोड़ा सा समाप डाला है कि Varshphal बनाते कैसे हैं। बस आपको ये नोट रखना है कि ये है खाना नंबर, ऊपर वाले जो होते हैं ये होते हैं खाना नंबर, और जो जो साइड में लिखे होते हैं ये उम्र के साल होते हैं। अब जितनी भी उम्र का आपको देखना हो, 29 का देखना हो तो 29 का ये, ये पूरी लाइन 29 की होगी। अगर आपको 25 का देखना हो तो ये पूरी लाइन 25 की होगी। ऐसे ही आपको किसी भी साल का देखना हो तो ऐसे आप देख सकते हैं। अब ये देखिए यहाँ पे मैंने एक रूल लिख रखा है, इसमें लिखा है ग्रह की ताकत का पैमाना। जब भी हम Varshphal में ग्रह को देखेंगे तो उसको कैसे देखें। मान लीजिए हमारे जन्म कुंडली में कोई ग्रह उच्च पड़ा है, Varshphal में नीचे आ गया, अब उसको कैसे देखना है। कोई ग्रह हमारी जन्म कुंडली में मंदा पड़ा है, Varshphal में अच्छा आ गया, तो उसको कैसे देखना है। तो यहाँ पे ये lal kitab का ये, ये जो नियम है, ये नियम सबसे इंपॉर्टेंट है अगर आप Varshphal को देख रहे हो, इसीलिए मैंने ये नियम को नोट कर रखा हुआ है। अब इस नियम में देखिए lal kitab क्या कहती है, जन्म कुंडली में जो आपकी जन्म कुंडली होगी, जन्म कुंडली में कोई भी ग्रह, मतलब किसी भी खाने का कोई भी ग्रह बैठा होगा, तो जन्म कुंडली में कोई भी ग्रह जिस हैसियत का बैठा होवे, जिस हैसियत का बैठा होने का मतलब ये है, मान लीजिए आपका गुरु उच्च का बैठा है या सूर्य उच्च का बैठा है या मंगल नीच का बैठा है या गुरु नीच का बैठा है, वो जिस हैसियत का बैठा होवे, इस तरह आप या आपकी जन्म कुंडली की बात हो रही है, किसी भी ग्रह की बात हो रही है, और उसकी हैसियत जो है वो जन्म कुंडली से निकालनी है, ये उसकी हैसियत हो गई। वह अपना उस हैसियत का असर, जो उसकी हैसियत आपने जन्म कुंडली में देखी, उस हैसियत का जो असर होगा वो अच्छा हो या बुरा हो या मंदा हो या उच्च हो या नीच हो या साधारण हो, तो ये इतने तरह के असर lal kitab में होते हैं। ये कहाँ पे होते हैं? ये जन्म कुंडली में जब कोई ग्रह आपका बैठा होगा तो वो अच्छा हो सकता है, बुरा हो सकता है, मंदा हो सकता है, ऊंच हो सकता है, नीच हो सकता है या साधारण हो सकता है। तो ये आपको उसकी हैसियत निकालनी है जन्म कुंडली से। अब उसको Varshphal में कैसा देखना है, अब यहाँ पे आती है Varshphal की स्टार्टिंग। देखिए मैं हटा के, ये आ गई आपकी Varshphal की स्टार्टिंग। सिर्फ उस साल देगा।
मतलब अपना अच्छा असर या बुरा असर या ऊंच का असर। अब यहाँ बात हो रही है अच्छा, बुरा, मंदा, ऊंच या नीच वगैरह का असर किस साल देगा, उस साल देगा, मतलब वर्षफल की बात हो रही है, वर्षफल के उस साल देगा जिस साल की वह वर्षफल के हिसाब से, वर्षफल के हिसाब से उस बैठा होने वाले की हैसियत के लिए निश्चित की हुई राशि या पक्के घर में आ जाए। अब यहाँ पे वर्षफल का पूरा रहस्य छुपा है। आपने ये जान लिया कि जन्म कुंडली में कोई ग्रह बैठा हो, उसकी हैसियत हमें जन्म कुंडली से देखनी है। अब उसका अच्छा या बुरा असर, मतलब आपके लिए मुकर्रर ग्रह वो हो सकता है अच्छा हो, हो सकता है वो आपके लिए अच्छा हो जन्म कुंडली के हिसाब से, वो किस्मत ने आपको उसके लिए, आपको, आपके लिए उस ग्रह को अच्छा रखा हो, या किस्मत ने उस ग्रह को आपके लिए नीच रखा हो। अब lal kitab कहती है उसका जो भी असर हो, चाहे ये हो, चाहे ये हो, चाहे मंदा हो, चाहे साधारण हो, जो भी असर हो, वो अपना असर कब देगा? अब कहती है वर्षफल के हिसाब से। अगर मान लीजिए गुरु खाना नंबर चार में उच्च का होता है, अब गुरु खाना नंबर चार में उच्च का है, लेकिन उच्च का असर गुरु कब देगा? जब वर्षफल में या तो खाना नंबर चार में आ जाए, या दो में आ जाए, या आपका नौ में आ जाए, या, या बारह में आ जाए। या तो गुरु अपनी राशि में आ जाए, या अपने पक्के घर में आ जाए, या उच्च के घर में आ जाए। तो उसका जो है, उसकी जो हैसियत है, आपने उच्च की हैसियत देख रहे हैं, तो उच्च की हैसियत के लिए क्या होगा? अब हम लोग गुरु को ही एग्जाम्पल पकड़ लेते हैं, lal kitab भी गुरु को पकड़े रहती है, तो गुरु को एग्जाम्पल पकड़ा हमने। अगर गुरु हमारी जन्म कुंडली में उच्च का है, अच्छा है, तो वो अपना असर कब देगा? जब वो खाना नंबर चार, जो गुरु के लिए अच्छे खाने माने जाते हैं, जब वो खाना नंबर चार में आ जाए, दो में आ जाए, नौ में आ जाए या बारह में आ जाए। नौ उसकी राशि है, बारह उसकी राशि है, दो उसका पक्का घर है, चार उसकी राशि है, या खाना नंबर पांच में आ जाए जो उसका पक्का घर है। या जब गुरु अपनी अच्छी राशि अच्छे घरों में आएगा तभी वो उच्च का फल देगा। जब वो नीच राशियों में आएगा तो उसका असर क्या होगा? वो साधारण असर का होगा। अब ऐसे ही दूसरा एग्जाम्पल ले लीजिए। ये जो मैं आपको बता रहा हूँ इसको आप बहुत ध्यान से सुनिए, यही वर्षफल को देखने की नींव है। अगर आपने इस बात को समझ लिया तो आप वर्षफल को डिकोड करने में आपको दस मिनट नहीं लगेंगे, और आप कोई भी वर्षफल देख करके अपनी है, गुरु अपने ग्रह की हैसियत को देख करके ये पता लगा सकते हैं इस साल हमको कहाँ पे सतर्क रहना है, या कहाँ पे हमको भाग्य का साथ मिलेगा, या कहाँ पे हमको धोखा मिल सकता है। यही नियम धोखे के ग्रह पे, मंदे ग्रह पे, उच्च के ग्रह पे, नीच के ग्रह पे, जितने भी तरह के lal kitab में उदाहरण दिए गए हैं, उन सारे उदाहरणों पे बस एक ये नियम लगता है जब बारी आती है वर्षफल की। तो ये एक सबसे इंपॉर्टेंट नियम था वर्षफल का, जो मैंने अपने दोनों वीडियो में जिक्र नहीं किया था, इसीलिए मैं आपको ये नियम बताना चाह रहा हूँ। अब एक मंदे ग्रह को देख लेते हैं। अब मंदा ग्रह कौन सा हो गया? अब मान लीजिए मंदा शुक्र जो है खाना नंबर छह में आ गया। अब हमने शुक्र को खाना नंबर छह में मान लिया, तो खाना नंबर छह में शुक्र क्या हो गया? शुक्र हो गया नीच का। अब नीच का हो गया तो मंदा असर, शुक्र अपना मंदा असर, बुरा असर या नीच का असर या खराब असर कब देगा? जब वो वर्षफल के हिसाब से उस बैठा होने वाले घर की हैसियत के लिए जो नीच में बैठा है खाना नंबर छह में, अब उसकी हैसियत के लिए निश्चित की हुई राशि या पक्के घर में आ जाए। अब शुक्र कब खराब फल देगा? जब वो अपने दुश्मन की राशियों में आ जाए या खाना नंबर छह में आ जाए या खाना नंबर एक में आ जाए, जब उसके जो शत्रुओं की राशि में आ जाए, जो राशि उसके लिए खराब है और जहां पे वो नीच का होता है, इन घरों में जब वो आ जाएगा तब वो अपना नीच का असर देगा। ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रूल था। अगर आपको ये बात वैसे मैंने बहुत डिटेल में समझाई है, फिर भी अगर आपको इसमें कोई कंफ्यूजन हो तो ये जो जितने असर लिखे हैं ये सारे असर एक ग्रह के होते हैं जन्म कुंडली के हिसाब से। अच्छा, बुरा, मंदा, उच्च, नीच और साधारण, जितने असर होते हैं सब एक ग्रह के होते हैं जन्म कुंडली के हिसाब से। अब वो वर्षफल में जब भी आएगा, वर्षफल में भी इन ग्रहों के असर के हिसाब से पहले आपने देख लिया मेरे ग्रह का असर क्या है। अगर आपके ग्रह का असर नीच का है तो आपको ये ध्यान रखना है जब वो इन घरों में आ जाए जो उसके खराब घर है, एक में आ जाए, छह में आ जाए, जब इस टाइप के घरों में आ जाए तो आपको उस साल सतर्कता बरतनी है। किस चीजों बरतनी है वो मैं भी आगे बता रहा हूँ आपको। फिलहाल तो आप बस ये समझ लीजिए कि जो मंदा ग्रह होगा आपके जन्म कुंडली में वो मंदा असर कब करेगा? जब वो वर्षफल के हिसाब से उस मंदा करने वाले घरों में आ जाए। और उच्च का ग्रह अच्छा कब करेगा? जब वो वर्षफल के हिसाब से अच्छा करने वाले घरों में आ जाए। तो ये हो गया इस रूल का पूरा पूरा कॉन्सेप्ट। अब मैं आपको आगे ले चलता हूँ। अब इस चार्ट पे देखिए, इसमें मैंने लिख रखा है वर्षफल का रहस्य। रहस्य क्या है? वर्षफल में सूरज के हिसाब से मासिक चक्कर पर जब ग्रह वर्षफल वाले घर आवे तो अपना असर देगा, जो कि उस ग्रह का उस घर के लिए मुकर्रर है। अब ये lal kitab का बात करने का तरीका ऐसे है, लेकिन ये बहुत ही आसान तरीके से लिखा हुआ है। अब यहाँ बात क्या हो रही? वर्षफल में सूरज के हिसाब से मासिक चक्र, सूरज हर घर को एक दिन मतलब एक महीने में क्रॉस करता है, तो ये सूरज का मासिक चक्र हो गया। पर जब ग्रह वर्षफल वाले घर आवे, जब ग्रह को वर्षफल वाले घर आ जावेगा तो अपना असर देगा जो कि उस ग्रह के लिए मुकर्रर है। अब यहाँ पे बात क्या है, अब मैंने ये वाला चार्ट क्यों लगा रखा है, यहाँ पे एक चार्ट और भी है, मैं दिखा रहा हूँ आपको। मैंने ये वाला चार्ट इसलिए लगा रखा है कि जब आपकी कुंडली में कोई खाने में ग्रह बैठा होगा तो वर्षफल के लिए मुकर्रर महीनों के हिसाब से ये चार्ट काम करता है। अगर आप मेरा वर्षफल का पहले वाला वीडियो देखेंगे तो उसमें आपको इस चार्ट की पूरी डिटेल मिल जाएगी, ये चार्ट कैसे काम करता है। फिलहाल मैं आपको इस जो रूल आपका है इस रूल को समझाने का प्रयास करता हूँ। अब देखिए उसी रूल को आगे समझाने के लिए मैंने एक एग्जाम्पल कुंडली बना दी। मुझसे उसमें कहा गया था कमेंट बॉक्स में कि आप एक एग्जाम्पल कुंडली से समझा दीजिए, तो मैंने ये जो मैं कुंडली ली है, मैंने छपी हुई कुंडली है, मतलब बनाए रहता हूँ, इसी को मैं आगे बढ़ा करके आपको समझा रहा हूँ। अब जैसे इस कुंडली का अगर आप वर्षफल का चार्ट बनाएंगे, जो मैंने बत्तीस साल का चार्ट दिखाया था वो चार्ट मैंने इसीलिए दिखाया था क्योंकि मैंने यहाँ पे वर्षफल का ये बना के रखा था डेमो, तो आपको समझाने के लिए आसान पड़ जाएगा। तो ये है लगन कुंडली। लगन कुंडली मतलब वो चार्ट जो जीवन भर लागू होगा। अब ये है वर्षफल। वर्षफल कौन सा है? बत्तीसवें साल का। अगर आप इस कुंडली का वर्षफल, जैसे मैंने आपको चार्ट दिखाया है, बनाएंगे तो बत्तीसवें साल चार्ट बिल्कुल हूबहू ऐसा होगा, अपने आप है ये। किसी भी कुंडली का अगर आप चार्ट बनाएंगे तो कुंडली के हिसाब से जो खानों में ग्रह बैठे होंगे तो बत्तीसवें साल जो उसकी मूवमेंट होगी, अगर इसी सीरीज में ग्रह बैठे हैं तो ऐसे बन जाएगा। मैंने वर्षफल का जो पूरा चार्ट होता है एक सौ बीस साल का, वो मेरे कमेंट बॉक्स में पड़ा हुआ है, पोस्ट कम्युनिटी पोस्ट के अंदर पड़ा हुआ है, तो वो आप उसमें देख सकते हैं। अब ये है लगन कुंडली, ये है वर्ष कुंडली। वर्ष कुंडली है बत्तीसवें वर्ष की। अब बारी आती है कि मान लीजिए अब इंसान को देखना है कि मेरा मंगल का असर कब मिलेगा। अब यही पकड़ लीजिए। अब lal kitab का नियम क्या है, वर्षफल में सूरज के हिसाब से मासिक चक्र पर जब ग्रह वर्षफल वाले घर में आएगा तो वो अपना असर देगा। अब सूरज पड़ा है खाना नंबर आठ में, आपको देखना है हमें मंगल का असर कब मिलेगा। मान लीजिए मंगल हमारा उच्च का है, उच्च का है तो मंगल हमारा उच्च का हो जन्म कुंडली में, यहाँ पे साधारण मंगल बचा है, अच्छा मंगल बैठा हुआ है, सूर्य के पक्के घर में अपनी राशि में बैठा है तो मंगल यहाँ पे अच्छा है। तो जब मंगल के ऊपर से सूर्य का दौरा गुजरेगा तो मंगल का अच्छा असर मिलेगा। अब अच्छा असर किन किन बातों में मिलेगा, जब मैं जन्म कुंडली के भी एक और वीडियो बनाऊंगा, इसकी और डिटेल व्याख्या करनी है। उस समय मेरे को कुछ काम आ गया था तो मैंने कुंडली वहीं रोक दी थी। अब मैं आपको ये बता रहा हूँ कि ये जो वर्षफल की कुंडली है, इसमें हमने खाना नंबर आठ में सूर्य को देखा, मतलब बत्तीसवें साल सूर्य अगर जो है बारह में बैठा होगा तो खाना नंबर, सूर्य बारह में बैठा होगा तो खाना नंबर आठ में आ जाएगा। फिर से समझ लीजिए, जन्म के बत्तीसवें साल इकतीस साल पूरा हो गया होगा, बत्तीसवां साल शुरू हुआ होगा। जैसे आज तीस जून है तो कल इकत-, एक जुलाई है। अब मान लीजिए किसी का तीस जून को इकतीस साल पूरा हो गया तो कल से उसका बत्तीसवां साल चालू होगा। तो अगर सूर्य खाना नंबर बारह में बैठा होगा तो बत्तीसवें साल सूर्य खाना नंबर आठ में आ जाएगा। अब हमको असर देखना है मंगल का, तो सूर्य नियम क्या है?
मासिक चक्र पे, मतलब सूर्य का मासिक चक्र क्या होता है, सूर्य एक महीने में एक खाना बदलता है। तो जब एक पहला महीना सूरज यहाँ हो गया, दूसरा महीना सूरज यहाँ हो गया, तीसरा महीना सूरज यहाँ हो गया, चौथा महीना सूरज यहाँ हो गया, पांचवा महीना सूरज यहाँ हो गया और छठा महीना सूरज यहाँ होगा। तो मतलब क्या है, मतलब जन्मदिन से छठवें महीने इस व्यक्ति को मंगल का असर मिलेगा। अब ये इतने ग्रहों से घूम के गया है सूरज यहाँ से यहाँ तक, तो इनमें क्या असर होगा। अब इनमें क्या होगा, जन्मदिन का पहला महीना, दूसरा महीना, दूसरा महीना राहु पे असर करेगा। तो राहु आपकी कुंडली में जैसा होगा जन्म कुंडली में, तो वर्षफल में राहु पे दूसरे महीने वो असर देगा। अब यहाँ पे राहु अच्छा हो सकता है या मंदा हो सकता है या उच्च का हो सकता है या नीच का हो सकता है। अगर राहु जिस अवस्था में बैठा होगा उसका लाभ आपको जन्म वर्ष मतलब जन्मदिन से दूसरे महीने मिलेगा। क्यों दूसरे महीने मिलेगा? क्योंकि इस साल सूरज आ गया है खाना नंबर आठ में। मान लीजिए यही सूरज अगर खाना नंबर सात में होता तो पहला, दूसरा, तीसरे महीने राहु का असर मिलता। यही अगर चार में होता तो एक, दो, तीन, चार, पांच, छठवें महीने राहु का असर मिलता। इस तरह से जन्म कुंडली में सूरज जहां बैठा होगा, आप इसको अपनी कुंडली पे लगा के देख सकते हैं। ये बहुत ही चमत्कारिक है और बहुत ही बढ़िया तरीके से काम करता है। मैंने कई कुंडलियों पे देखा है तो ये बढ़िया बैठता है, ये रिजल्ट बहुत ही जबरदस्त देता है। अब ये आपने देख लिया सूर्य बैठा है खाना नंबर आठ में। अब हमको केतु का देखना है सर। मान लीजिए कोई अपने बच्चे के लिए परेशान है कि बच्चा होगा कि नहीं होगा, उसका खाना नंबर पांच खाली है और खाना नंबर पांच देखिए इस कुंडली में खाली है, तो हम लोग देखेंगे केतु का असर। अब केतु का असर कब मिलेगा हमको, बच्चा होने की संभावना किस महीने है, या केतु से कोई भी ऐसी चीज जो केतु से जुड़ी हुई है उसके लाभ की संभावना किस महीने है। अगर उससे जुड़ा हम लोग कोई भविष्य कथन कह रहे हैं तो उसके लाभ की संभावना पहले तो आप पैंतीस साल चक्र देखेंगे। पैंतीस साल चक्र में आपने देखा कि वो दशा, महादशा और अंतरदशा में कौन चल रहा है। उसके बाद आप वर्षफल देखेंगे, तो वर्षफल का ये महीने के बारे में बता रहा हूं मैं। तो वर्षफल में जब आठवें में घर में बैठा होगा सूर्य, तो पहला महीना, दूसरा महीना, तीसरा महीना, चौथा महीना, पांचवा महीना, छठा महीना, सातवां महीना, आठवां महीना, नवा महीना, मतलब जन्मदिन से जो उसकी डेट ऑफ बर्थ होगी, जब उसका नवा महीना चालू होगा तो उसको केतु का असर मिलेगा। केतु से जुड़ा हुआ कोई भी प्रश्न होगा तो उसका जवाब नवे महीने में मिलेगा। अब माता से संबंधित कोई प्रश्न पूछ रहा है कि माता, या अगर आप वर्षफल में देख रहे हैं किसी की माता की तबीयत खराब है, तो आप उसने बताया मेरी माता जी की तबीयत खराब है, तो आपने देख लिया कि किस ग्रह के प्रभाव से माता जी की तबीयत पड़ रही है, खराब हो रही है। पहले आपने जन्म कुंडली में इसकी हालत देखी, हालत देखने के बाद क्या होगा, आपको देखना है किस महीने इनकी माता जी पे ज्यादा भारी पड़ेगा। तो आप यहाँ से चलेगा नवा, दसवां और ग्यारहवां, तो ग्यारहवें महीने जो है इनकी माता जी पे ये बहुत ही खराब असर होगा।
इस तरह से जो है Varshphal में देखा जाता है। अब यहाँ पे एक कंफ्यूजन आ गई कि सूर्य तो बैठा है खाना नंबर आठ में, तो सूर्य का रिजल्ट कब मिलेगा? सूर्य का रिजल्ट जन्मदिन से आठवें महीने मिलेगा। सूर्य जिस खाने में बैठा होगा उस खाने का रिजल्ट, जिस खाने में मान लीजिए सूर्य बैठा है ग्यारहवें खाने में, तो जन्मदिन से ग्यारहवें महीने में सूर्य का रिजल्ट मिलेगा। दसवें में बैठा होगा तो दसवें महीने मिलेगा। इस चीज को ध्यान रखिएगा, सूरज के बाद से महीना चक्र चालू होता है जन्म कुंडली का, पर सूरज का फैसला साल का होता है। सूरज अपना साल का फैसला लेकर आया है, तो सूरज जिस खाने में बैठेगा उस महीने में जन्मदिन से रिजल्ट वो अपना देगा। बाकी जो ग्रह होंगे उसके, वो उसके मही सूरज एक एक महीना बढ़ता जाएगा सर्कल के हिसाब से, घूमता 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 वापस वहीं आ जाएगा। ये Varshphal पूरा हो जाएगा। अब इसमें बारी आती है खाली खानों की। अब ये आपने देखा खाली खाना है, ये खाली खाना है, ये खाली खाना है, ये खाली खाना है, ये खाली खाना है। अब इनका रिजल्ट कौन देगा? अब इसको आपको मैं अगली स्लाइड समझाता हूँ। देखिए ये वही कुंडली है, इसमें भी मैंने क्या बताया है, इसका जो ये खाली खानों का रिजल्ट है, जो ये खाली खाने हैं, lal kitab का एक नियम है जो मैंने लगा के देखा है और जो बहुत ही परफेक्ट बैठता है। Lal kitab का नियम ये है, जब भी हम खाली खाने देखेंगे तो हम खाली खानों की राशि के मालिक को लेंगे। मतलब कहने का ये है, मान लीजिए इस कुंडली में क्या है, गुरु और शनि साथ में बैठे हैं, पर खाली खानों की हालत में क्या होगा, खाली खानों की हालत में जब नौ में आएगा तो केवल और केवल गुरु का असर मिलेगा। यहाँ पे शनि की युक्ति का असर नहीं मिलेगा। गुरु और शनि का मिला जुला असर कब मिलेगा? पहले महीने, दूसरे महीने, तीसरे महीने, चौथे महीने, पांचवें महीने में। पांचवें महीने में तो ये युति का असर देगा, लेकिन जब इसके जो खाली खाने होंगे, जब सूर्य खाली खा, पहले महीने में गुरु नाइन्थ का असर देगा, सूर्य गुरु का असर देगा जो ऐसा आपकी जन्म कुंडली में बैठा होगा, और खाना नंबर नौ गुरु की राशि है, इसलिए गुरु का असर देगा। मतलब गुरु अगर अगले महीने है तो जन्म वर्ष का जो पहला महीना होगा वो थोड़ा भाग्य के लिए अच्छा होगा, किस्मत साथ देगी, पिता वगैरह से आपकी बनेगी। दूसरा महीना राहु का है, तो राहु अगर खराब है तो ससुराल से खटपट हो सकती है, झगड़ा झांसा खड़ा हो सकता है, या आपकी ससुराल अच्छी है तो ससुराल से लाभ हो सकता है। तीसरा महीने में क्या होगा, शनि का घर है, तो जो शनि का, केवल शनि का जो असर होगा, खाली खानों की हालत में lal kitab कहती है हम राशि के मालिक को लेते हैं। और खाना नंबर बारह में खाली राशि का मालिक गुरु है और राहु है, तो इसमें क्या होता है, जहां दो मालिक होते हैं वहां दोनों का मिला जुला असर मिलता है। तो इस इस वाले खानों में, इसमें और छह में थोड़ा सा श्योरिटी कम मिलेगी, बाकी सब में आपको हल्की ज्यादा श्योरिटी, परफेक्शन बहुत तगड़ी मिलेगी। तो ये हो गए खाली खानों की हालत में।
ये खाली खाना है चंद्र का, तो चंद्र जन्म कुंडली में उच्च का बैठा है, तो जब यहाँ चार से गुजरेगा तो चार से गुजरेगा तो चंद्र आपको अच्छा फल देगा। अब इस साल चंद्र आया सात में, अब चंद्र सात का जो रिजल्ट होगा वो तो आपको जब सूर्य इसके ऊपर से गुजरेगा तब देगा, लेकिन जो उच्च का फल का चांद का असर जो होगा वो जब चार से गुजरेगा तो वो अपने लिए अच्छा ही होगा। बिल्कुल उच्च तो नहीं हो सकता, क्योंकि जब उच्च की हालत में दोबारा आएगा तब वो आपको उच्च का फल देगा, या नीच की हालत में दोबारा आएगा तब वो आपको नीच का फल देगा। जो भी ग्रह वर्षफल में खराब अवस्था में, मान लीजिए एक ग्रह आपका जन्म कुंडली में खराब है, अब वो वर्षफल में भी खराब आ गया, तो उस ग्रह से संबंधित चीजों से आपको सतर्क रहना होता है। आपके स्वास्थ्य के लिए आया है, ये मैं एक एक चीज करके आगे बताता चला जाऊंगा, कैसे स्वास्थ्य निकालते हैं, कैसे बच्चा निकालते हैं, माँ के पेट में लड़का होगा या लड़की होगा ये कैसे निकालते हैं, शादी कितनी होंगी, बच्चे कितने होंगे, ये सब lal kitab के अंदर से सब कुछ निकाला जा सकता है। तो ये हो गया वर्षफल के खाली खानों की हालत में। अब lal kitab का एक नियम और रह गया था जो मैंने उस समय बताया नहीं था, अभी एक चीज और रह गई है वो भी मैं आपको बता दूं। इसमें क्या होता है, अब लोग ये पूछेंगे सूर्य, बुध और शुक्र का असर, सूर्य तो यहाँ बैठा है, क्या सूर्य घूम के बुध और शुक्र के साथ असर देगा, बाद में देगा असर, या शनि और गुरु का असर क्या अलग-अलग होगा या एक साथ होगा? तो lal kitab का नियम ये होता है कि जो ग्रह एक साथ बैठे हैं, दो बैठे हों, ये देखिए दो बैठे हैं, यहाँ पे तीन बैठे हैं, दो तीन चार पांच जितने भी ग्रह बैठे होते हैं, lal kitab ने ग्रहों को जलता हुआ लैंप माना है। लैंप समझते हैं आप, जो लाइट होती है। हर एक ग्रह को अलग-अलग कलर का लैंप माना है। जैसे सूर्य को लैंप माना है गंधमी भूरा रंग का, और गुरु को माना है क्या नाम है पीले रंग का लैंप। तो इन दोनों का जो मिला जुला असर होता है जिंदगी पे वो होता है, ये कभी अलग-अलग नहीं होंगे। lal kitab में राहु केतु अलग-अलग होते हैं, राहु खाना नंबर दस में चला जाएगा, केतु पांच में चला जाएगा, या इस कुंडली में देखिए राहु सात में है तो केतु तीन में है। तो राहु केतु तो lal kitab अलग मानती है क्योंकि ये एनर्जी है, लेकिन जो ग्रहों की युति है इसको lal kitab कभी अलग नहीं करती है, ना अलग मानती है। इनका असर पूरी जिंदगी एक जैसा ही मिलेगा, मिला हुआ असर ही मिलेगा। इनका अकेला अकेला असर कब मिलेगा? जब सूर्य इनकी राशियों के ऊपर से गुजर के निकलेगा, तब इनका अलग अलग असर मिल जाएगा। लेकिन जब एक साथ ग्रह बैठे होंगे तो कभी आपको ये नहीं लेना है कि पहले कौन सा ग्रह असर करेगा। वो जो एक नियम होता है कि पहले किस तरतीब से असर होगा, वो खाली जो हुकूमत का दौरा जब चालू होगा, जब मैं आपको वो लेसन पढ़ाऊंगा, तो जब खाना नंबर एक, एक में कोई ग्रह आता है तब वो बताता है कि हमें पहले किस पर असर करना है। जनरली जब आप वर्षफल देख रहे हो तो वर्षफल में ऐसा नहीं होता। वर्षफल में क्या होता है, सूरज जहां बैठा होता है सबसे तगड़ा असर उसी खाने का होता है उस साल। उसके बाद सूरज हर महीने में एक खाना बदलता जाता है, अपना असर देता जाता है। जिस ग्रह पे गुजरता है उस ग्रह का असर उस महीने में होता चला जाता है।
ये है lal kitab का ये नियम। अब इसके बाद मैं आपको बताता हूँ, lal kitab में एक एक्स्ट्रा नियम और बचा रह गया है। देखिए ये मैंने Varshphal बनाया है। जिन लोग को Varshphal को समझना हो वो बहुत ही आसानी से समझ सकते हैं इस ग्रह, इस चार्ट से। Lal Kitab Varshphal में पहले तो उसने महीने बता दिए, अब वो बताती है कि पूरे एक साल के लिए अगर आपको देखना हो, अगर आपको महीना बार हालत नहीं देखना हो, अगर आपको एक साल पूरे एक साल के लिए कुंडली को देखना हो तो उसको कैसे देखते हैं। तो lal kitab कहती है हर ग्रह के दरमियानी ग्रह, दरमियानी ग्रह मतलब अंतर ग्रह, हर एक ग्रह के तीन ग्रह होते हैं, ए बी सी, ए बी और सी। हर ग्रह से के तीन हिस्से होते हैं, जिसमें कोई कभी भी ग्रह मतलब जैसे ये ए में भी असर कर सकता है ग्रह अपना, बी में भी और सी में भी, तो ये तीनों समय में किसी भी समय असर करता है। अब उसका चार्ट यहाँ पे लिखा हुआ है। अब मान लीजिए खाना नंबर पांच में केतु आ गया, तो एक साल में कितने महीने होते हैं? होते हैं बारह महीने। हर ग्रह के कितने हिस्से हैं? हिस्से हैं तीन, तो बारह को तीन से डिवाइड करा तो यहाँ पे आया चार। तो हर ग्रह चार महीने, मतलब साल को तीन हिस्से बांटेंगे तो चार महीने हर एक खाने हिस्से को मिलेगा। अब केतु का ये आ गया, ये आपने केतु लिखा, मैंने केतु खाना नंबर पांच में नोट करा है, तो ये लिखा है केतु। तो केतु के पहले चार महीने कौन असर देगा? शनि असर देगा। अगले चार महीने कौन असर देगा? राहु देगा। आखिर के चार महीने में केतु अपना खुद असर देगा खाना नंबर पांच का। अब फिर से आप समझिए, अब इसमें फिर से गड़बड़ हो गई कि खाना नंबर पांच में केतु बैठा है। अब केतु के तीन हिस्से दे दिए आपने, पहले चार महीने खाना नंबर पांच पे, ये खाना नंबर पांच में बैठा है, तो खाना नंबर पांच पे पहले चार महीने शनि का असर होगा, उसके बाद चार महीने खाना नंबर पांच पे राहु का असर होगा, और आखिर के चार महीने केतु का खाना नंबर पांच पे असर होगा। अब ये, ये तीनों ग्रह आपस में जुड़े होते हैं, तो इनका असर जो है मिल के ही खाना नंबर पांच का असर बनेगा। तो पहले चार महीने केतु तो खाना नंबर पांच में बैठा ही है, तो अब खाना नंबर पांच में केतु बैठा है और साथ में शनि का असर भी खाना नंबर पांच में माना जाएगा, मतलब शनि का असर को भी गिना जाएगा खाना नंबर पांच में। अगले चार महीने केतु तो बैठा ही है, राहु के असर को भी खाना नंबर पांच में गिना जाएगा, और आखिर में क्या होगा, इन दोनों का असर खत्म हो जाता है। पहले चार महीने बाद ये खत्म हो गया, अगले चार महीने बाद ये खत्म हो गया, आखिर में केतु का असर खाना नंबर पांच में मिलेगा पूरा। ये होते हैं Varshphal के दरमियानी ग्रह। अब दूसरे एग्जाम्पल से भी देख लेते हैं। दूसरे एग्जाम्पल में आप पकड़ लीजिए आप मंगल को। अब केतु सबसे आखिरी में असर करता है, मंगल क्या करता है, मंगल पहले असर करता है, उसके बाद शनि असर करता है, उसका शुक्र असर करता है। तो मंगल कहाँ बैठा है Varshphal में? मंगल खाना नंबर दो में बैठा है। तो पहले चार महीने खाना नंबर दो पे मंगल का असर होगा, पहले जो चार महीने होंगे वो मंगल का ही असर खाना नंबर दो पे होगा। उसके बाद वाले जो चार महीने होंगे, चार से आठ महीने, उस पे खाना नंबर दो पे शनि का असर भी माना जाएगा मंगल के साथ। आखिर के चार महीने में शुक्र का असर भी खाना नंबर दो पे माना जाएगा।
शुक्र का असर खाना नंबर दो पे माना जाएगा। तो इस तरह से दरमियानी ग्रह काम करते हैं। lal kitab में हर ग्रह को ये मान लीजिए ये महादशा, उसकी ये तीन अंतरदशा। जैसे आपने वो पैंतीस साल चक्र में देखा था, हर ग्रह अपना शुरू में या दरमियानी में या अंतिम में अपना असर देता है। इसी तरह lal kitab Varshphal को भी बांट देती है। ये जो अभी सुनने में आपको थोड़ा कठिन लग रहा होगा, पर ये इतना जबरदस्त काम करता है। इससे जब आप प्रेडिक्शन करेंगे तो आपको लगेगा कि आप सब कुछ जानते हैं, लेकिन इसमें थोड़ा समय लगेगा। जब एक बच्चा जो है स्कूल जाता है तो इंटर तक पढ़ाई करता है, उसके बाद उसको पता चलता है उसने कुछ नहीं पढ़ा अभी, तो इंटर तक बारह साल वो खराब करता है। लेकिन जब lal kitab पढ़ने वाले चाहते हैं वैदिक ज्योतिष की तरह बस शुरुआत के पहले दिन से ही हम जाए भविष्यवाणी करना वगैरह चालू कर दें कि आपके बच्चा होने वाला है, चार बच्चे होंगे, माँ दो होंगी और सब इस तरह की चीजें लोग चाहते हैं अपना पहले दिन से चालू कर दें। इसमें समय लगता है थोड़ा सा। आप अगर मेरे चैनल में बने रहेंगे तो मैं आपको बहुत समझाता चले जाऊंगा। ये बस आप इसको दरमियानी को ध्यान रखिएगा कि इसके चार्ट को आप नोट कर लीजिए। ये चार्ट ही, ये जीवन भर हर साल का चार्ट यही रहेगा, ये चार्ट कभी बदलता नहीं है। आपका कोई ग्रह किस खाने में आया है, मान लीजिए चंद्र आया खाना नंबर सात में, तो खाना चंद्र पे जाएंगे तो ये चंद्र पे आ गए, तो खाना नंबर सात में पहले चार महीने बृहस्पति का असर होगा। अब पहले चार महीने बृहस्पति का असर होगा तो इससे कहा जाएगा भैया पूजा पाठ वगैरह मत करना, वरना जो है गृहस्थ सुख तो खराब हो जाएगा, क्योंकि खाना नंबर सात का बृहस्पति जो होता है वो बीबी से अलगाव पैदा कर देता है अगर आदमी धर्म कर्म पूजा पाठ ज्यादा करता है तो। पहले चार महीने उसको हिदायत होगी, खाना पूजा पाठ से बचे रहना। अगले चार महीने क्या होगा, सूरज का असर होगा, सूरज का नीच असर, मतलब अपने बॉस वगैरह से झगड़ा मत करना या अपने सरकार से जुड़े हुए कामों किसी प्रकार का धांधलेबाजी या गड़बड़ सड़बड़ मत करना, नहीं परेशानी पड़ जाएगी, क्योंकि सूर्य यहाँ पे नीच का हो जाता है। आखिरी चार महीने चंद्र यहाँ खुद का अपना असर देगा। तो इस तरह से आपने देखा कि कोई भी ग्रह दरमियानी ग्रहों में कैसे काम करता है। अब ये मैंने Varshphal का एक आपको एक एग्जाम्पल के तौर पर Varshphal दिखा दिया। आपको मैंने दो तीन बातें बता दी हैं, एक पैंतीस साल चक्र बता दिया है। Varshphal के मैंने दो वीडियो और बनाए, उन दो वीडियो को देखें और इन तीनों को मिला करके लगभग लगभग Varshphal पूरा हो जाता है। जब हम लोग कुंडली की प्रेडिक्शन करेंगे तो ये सब चीजें बहुत काम आएंगी। अगर आप इनको बहुत ध्यान में लेके चलेंगे तो आप बहुत जल्दी ही lal kitab के अच्छे एस्ट्रोलॉजर बन जाएंगे।